Hello students, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं सानिया और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे gymnosperms के बारे में। So let's start. Plant kingdom classification में मैंने आपको बताया था कि प्लांट्स को मेनली दो ग्रुप में डिवाइड किया गया था, that is cryptogamy and phanerogamy. And phanerogamy को अगेन दो ग्रुप में डिवाइड किया गया, Gymnospermae एंड एंजियोस्पर्मी। Gymnospermae के अंदर वो प्लांट्स आते हैं जिनका सीड नेकेड होता है एंड एंजियोस्पर्मी के अंदर वो आते हैं जिनके जो सीड है वो फ्रूट के अंदर एम्बेडेड होते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Gymnospermae के बारे में। वर्ड जिम्नोस्पर्म जो है वो दो ग्रीक वर्ड जिम्नोज एंड स्पर्मा से मिलकर बना है। जिम्नोज का मतलब होता है naked and sperma means seed, यानी इनका जो सीड है वो नेकेड होता है, इनसाइड the fruit जो है इनका सीड नहीं होता, इसलिए इनके पास फ्रूट्स भी नहीं होते। Fossils records suggested that they originated during the Paleozoic era about 390 million years ago and dominant during Mesozoic era, the ages of dinosaurs. Means जो फॉसिल्स रिकॉर्ड है, यानी जो अवशेष की जब हम लोग स्टडी करते हैं तो उससे हमें ये पता चलता है कि ये जो जिम्नोस्पर्म है आज से लगभग 390 million years ago Paleozoic era में ओरिजिनेट हुआ था, आया था और डोमिनेंट यानी सबसे ज़्यादा फल फूल करके बिल्कुल अपना लार्ज स्केल में फैला था, वो टाइम पीरियड था मेसोज़ोइक एरा, जिसको हम लोग एजेस ऑफ डायनासोर्स भी कहते हैं, क्योंकि इस टाइम पर डायनासोर्स पाए जाते थे। चूँकि इनके पास फ्लावर नहीं होते हैं और इनके पास फ्रूट भी नहीं है, तो इनका जो मेन पॉलिनेशन करने का सोर्स होता है वो होता है विंड, यानी हवा की मदद से इनमें पॉलिनेशन होता है। They are found in colder region and in India gymnosperms found in Himalayan mountains. ये जो जिम्नोस्पर्म है ज़्यादातर उन जगहों पर पाए जाते हैं जहाँ बहुत ठंड पड़ती है। ठंड में भी मतलब जहाँ स्नोफॉल होता है, हमेशा बर्फ़ गिरते रहती है, उस जगहों पर ये पाए जाते हैं। और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में ये हिमालयन जो पहाड़ है, हमारा हिमालय पहाड़, उस पर ये पाए जाते हैं। सिकोया जो है एग्जाम्पल है जिम्नोस्पर्म का, जो कि one of the tallest tree species होते हैं।
मेजॉरिटी जो होती है gymnosperm की वो जेरोफाइटिक कैरेक्टर शो करते हैं। जेरोफाइटिक कैरेक्टर मीन्स जब पानी की कमी होती है तो प्लांट्स अपने अंदर कुछ चेंजेस करते हैं ताकि वो कम पानी में भी सर्वाइव कर पाए, तो वो जो कैरेक्टर्स होते हैं वो जेरोफाइटिक कैरेक्टर्स हो जाते हैं। क्योंकि मैंने यहाँ बताया कि ये कोल्डर रीजन में तो मिलते हैं बट ऐसी जगह पर मिलते हैं जहाँ पर बर्फ़ गिरते हो, तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली पानी कम होंगे, बर्फ़ होंगे बट पानी की कमी होगी, तो इसलिए ये जेरोफाइटिक कैरेक्टर जो है वो शो करते हैं। जैसे कि leaves are simple and compound and in coniferous जो कि पीनस होते हैं इनमें निडल लाइक लीव्स होते हैं which help to reduce water loss, यानी जो इनका लीफ है कांटेदार हो जाता है जो मदद करता है इनको वाटर लॉस से बचाने के लिए। The plant body show differentiation, यानी ये डिवाइडेड होते हैं into leaf, stem and root में। रूट्स जो है यूजुअली टैप रूट्स होते हैं इनमें, और इनका जो सीड्स है उनमें इंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। इंडोस्पर्म जो है इनर पार्ट को कहते हैं सीड्स के, जो कि स्टोर करके रखता है फूड्स को, और ये स्टोर्ड फूड जो है ग्रोथ में एंड उनके प्लांट्स के डेवलपमेंट में जो है वो यूज़ होता है। तो इंडोस्पर्म बेसिकली एक टिश्यू है जो इनसाइड द सीड प्रेजेंट होता है और इसका काम होता है फूड को स्टोर करके रखना, और इस फूड की एनर्जी को वो यूज़ करते हैं प्लांट के ग्रोथ में। Okay, they have vascular tissues, इनके पास वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होता है जो इनको हेल्प करते हैं न्यूट्रिशन एंड वाटर के ट्रांसपोर्ट में। बट जाइलम में जो है वेसल्स एब्सेंट होते हैं। एंड फ्लोएम की बात करें तो फ्लोएम में companion cell and sieve tissue जो है वो एब्सेंट होते हैं। कंपेनियन सेल मैंने बताया था कि एक स्पेशलाइज्ड पैरेन्काइमा सेल होते हैं, और जो साइव ट्यूब है वो मेनली एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसका काम होता है कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्राइमरली सुक्रोज को जो है ट्रांसपोर्ट करना प्लांट्स में। सो, ये थे कुछ इम्पॉर्टेंट फीचर्स हमारे gymnosperms के। अगर gymnosperms के एग्जाम्पल की बात की जाए तो साइकस, पीनस, लारिक्स, पाइसिया, ये सब gymnosperms के एग्जाम्पल्स हो जाते हैं। सो, ये थे gymnosperms के कुछ जनरल कैरेक्टर्स। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Thank you.